पर उसे कोई भी वहाँ पर नजर नहीं आता है कि शाजिंग अपने रबोर्ट का यूज़ कर रहा था उसको तैसे लगता है कि वहाँ पर भी चीज़ें पड़ी हुए इसलिए वो दोस्ते वाले से क्या दिता है कि यह जगा तो फूल है इसलिए वो वाही रखकर चले गए है तो कायट कहता है कि चलो यहाँ से उठाते हैं इसको तूसरी जगा पर कहीं रखते हैं सौंग यह जिसकी सांसे अटके हुई थी और वो उसे पूछे लगती कि क्या यह अंदा हो गया था इसको हम क्यों नहीं नजर आए पर शाओ जिंग उसको कुछ भी नहीं बताता बलकि कि अपने रोबोर्ट का भी दुबारा से अपनी पॉकिट में चुपा कर रख लेता है वो गार तो महां से जाते हैं पर जाते जाते वह अच्छे से जगा को ताला लगा कर जाते क्योंकि उनकी ड्यूटी खतम हो चुकी थी अब यह दोनों बाहिर तो लिका लाए थे पर श क्योंकि मैं तुम्हें चुपाना चाता था अगर तुम्हारा पता लग चाता तो तुम्हारे से पता निए वो लोग क्या करते अब उसकी बातों से तो वह समझ आते कि यह जूट बोरा तो वह कहने लगते कि मुझे पता है शाजिंग तो डरा होता है कि उसे सच में तो प् हम यहां पर चुकता है कि वहां लग चुकाँ बना लेती है देखते साथ है और साथ में शौ जिंग को भी भिठा ल positively होने का costs करLaughेंगे क्यूंकि लगता है कि मुझे बुरा लग जाएगा और लोग बात नहीं करते तो मैं भी अपने पिरेंट्स के बार में कभी भी बात नहीं करती अब उसके पिरेंट्स वाली बात सुनकर शाजिंग सोचे लगता है कि कभी भी इसने पिरेंट्स के बार में बात नहीं की थी वैसे पर में आ जाती है उसको अपने मॉम डाट की दत कैसे हुई इसलिए मुझे लगता है कि उनकी दत मेरी वज़ा से हुई है यही बाते करते हुए वह उसके कंदे पर सरक किस हो जाती है शाजिंग भी उसे कुछ भी नहीं कहता बलकि अपने रोबोर्ट दोस्ट शासु कमां से कह डॉक्टर पर चेलाने लगता है जबकि डॉक्टर से कहीं लगता है क्या मेरे पास के लिए मैजले के लिए अगर तुम ले आते हैं तो भी यहा कर दो 밭घा न इह जपर उसके आपना मास्टर दीघंग नजगा है उर्मण वोड़ते हैं और जब सौंगी को हो शाती तो पता लगता है कि वो तो शौजिंग के घर पर है तो वो उठते साते सबसे पहले उसकी प्रिश को देखने के लिए जाती है पर देखते है कि वहाँ पर तो कोई भी कॉक नहीं है तो वो कहने लगती कि कोग कहां पर गई तो वो कहने लगते हैं कि अच्छी चीज़ खाया करो ये गंदी चीज़े होती है सौंग कहने लगते हैं कि तुम भी तुसको पीते थे ना पर शाजिंग तो उसको अपने घर से जाने को कहता है कि अगर आभी तुम ना गई तो तुम नहीं पहुंचोगी पर वो तो जाते होए वापीस आगर कहते है कि तुम्हारा रस्ता और मेरा रस्ता सहीम है तो तुम्ही मुझे अपने साथ ले जाओ बट इस बात पर शाजिंग उसे बाइबाइ करने लगता है तो वह यह देखकर अपनी साइकल पर जाने लगती है वो तो पिचारी साइकल पर जा रही होती है पर उसके पास से शारिक भी घुजर का जा रहा है, तो से देखा, Wise itator नहीं रुकता, वारके आगे रेट सिर्चिनल्स होने की व composting पांच चाया है, सॉच्पी बी जाकर जलती से उसके पास पहुंचती है तो हम डेट props पांचती है, तो रेट सिर्चिनल हो जाता है इस शारिक उसके पास पहुंचते है तो रेट सिंगनल हो जाते है इस वज़ा से शाजिंग वाँ से चला जाता है शाजिंग का जो रोबोट होता है वो आगे जाकर निकलाता कहें लगता है कि आपको इसको बिठा लेना चाहिए था अब ये बाद सुनकर शाजिंग कहें लगता है कि तो वो रोबोट बिल्कुल भी बोलनी पाता, सौंग ये भी, किसी ना किसी तरह साइकल को चलाते चलाते वो अपनी फाइनली एक लास तक पहुंच आती है, क्लास में बैट का क्खा रही होती है, स्था लेक्चर दे रहे होते हैं, सर ये भी बता रहे होती है, कि आप लोगों कल बेस में जाना है सबी बच्चे काफी कुछ होते हैं पर सौंगी को छोड़ कर क्यूंकि वो तो उसकी ग्रेंट पाकी ही बेस थी और वो हमेशा से उसी बेस को देखते कर तो बड़ी हुई है यह उसके लिए कोई नहीं बात नहीं थी जबकि उसकी फ्रेंट के लिए भी जाती है जिसने और यांग के पास जाना था तो काफी अच्छे से त्यार होने लगती है इदर शाओ जिंग जो रबॉट शाओसर के सथ बाहिर आया हुआ था रबॉट तो काफी जाता खाने की चीज़ें ले रहा होता है उसे इस तरह चीज़ें लेते हुए देखकर कहने करें यहीं करने है तो करना हुए देखकर को नहीं बताती और दौन और पेंटिंग करने के लिए चले जाते है इतरह में रफासर के पास होता है और उससे बताएक हえー मेरेइस बीज़े में ओप में वहां पर पिख्ष यहांगा तुम बच्चों को अच्छे से संभाल ले ना झे रहें लोगा तो आप ट्राइ करे नांग उसकी स्मेल से कौन से सgriff केंड है क्योंकि इसे कोई प्रफिल नेकी तो वह से कहने लगते हैं कि यह मेरी खुद के बनाए हुए हैं तो वह कहने लगता है कि हाँ तुम बना सकते हो आके ग्यांट पाप भी तो तुम्हारे यही काम करते हैं ना उनकी तो बेस भी है और किसी से भी नीजिका बलकि फर्स ट्राइट थी अगर तुम चाहते हो तो मैं भी कुछ सिम टू सिम तो नहीं बना सकती थोड़ा वो डिफ्रेंस आ जाजाएगा मैं तुम्हें वह बनाकर दे दूंगी और यांग उसके सब काफी खुश होता है दूसरी तरफ शाजिंग दिखा जाते जो गैंट पा के साथ उनकी फाइल का काम करवारा चाहते हो तो अराम से पढ़कर मुझे वापिस दे देना शाजिंग तो खुश हो जाता हो फिर गैंट पास को टीनर के लिए इंवाइट करने लगते हो कहने लगते हैं कि आज आज तुम मेरे साथ ही मेरे घर पर आ जाओ क्यूंकि सौंग इर ने भी आज कहीं पर भी नहीं में उसके कोई भी क्लास नहीं है और जिंग भी फॉरन से ग्राट पाखी बात पर मान जाता है जाने के लिए इतर सौंग ये दिखाए जाती तो दोनों साथ में बैट कर पेंटिंग वगरा कर रहे होते हैं तो और यांग के फेस पर पेंट लग जाता है तो सौंग ये उसक है कि है कि यहां पर मास्टू से मिलने के लिए आई हो तो व practicing काम करोओं ऑन्क क्या मैं व्याइओ तो मिरी फैन हो पर आसा कुछ भी न presum不錯 बहाता है हो थो वह कहने लगते हैं अब indelle खायने चलते हैं को इनले और लो ने कहाए देना धा वो भी सके साथ जाने लगता वेट वेई को तोस पर इतके पर जूसारा होता इब इब ईपार झानों Ciao